नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Motoroids में। मेरा नाम है अमित और यहाँ पर ये जो हेलमेट देख रहे हैं ये अभी तक इतना पॉपुलर भारतीय बाज़ार में नहीं हुआ है, लेकिन आ, मेरे ख्याल से आ, जिन लोगों को एक काफ़ी बजट हेलमेट चाहिए उनके बीच ये हेलमेट आने वाले वक्त में काफ़ी पॉपुलर हो जाए। यह है Nikko का 76 Helmet और ये एक्सॉर का जो रेज हेलमेट है जो कि entry level E C E D O T certified helmet है उसके कंपटीशन में उतारा गया है। और इसकी जो पेरेंट कंपनी है वो है टी एच एच, लेकिन इंडिया में यहाँ पर ये Nikko के ब्रांड से बेचा जा रहा है और आज हम लोग इसका रिव्यू करने वाले हैं। तो चलिए हम लोग पहले इसे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि अंदर क्या है। और सबसे पहला इंप्रेशन अगर आप इस हेलमेट का देखेंगे तो शायद आप बहुत ज़्यादा इम्प्रेस ना हो, क्योंकि अगर आप इसे कंपेयर करें एक्सॉर के रेज हेलमेट के साथ तो वहाँ पर जो ये जो फैब्रिक केसिंग मिलती है उसकी क्वालिटी डेफिनेटली यहाँ से ज़्यादा बेहतर है। वो ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का लगता है, ब्रांडिंग भी वहाँ पर ज़रा बेहतर लगती है। और ये जो स्ट्रैप्स हैं इसके, ये भी वहाँ पर डबल स्ट्रैप्स हैं जिससे कि आप इसे एक बैग की तरह यूज़ कर पाएँ। यहाँ पर वो सारी चीज़ें आपको नहीं मिलती हैं। तो मेरे ख्याल से अगर आप एक्सॉर का रेज हेलमेट देखेंगे तो वहाँ पर ये चीज़ ज़रा आपको बेहतर मिलेगी। दूसरी चीज़ जो आपको इमीडिएटली देखते ही समझ में आएगी वो ये है कि ये एक्सॉर के रेज हेलमेट जितना एरोडायनामिक नहीं लगता, ये थोड़ा राउंडिश है, ज़रा ओवलिश लगता है देखने में और एक ओल्ड स्कूल शेप लिए हुए है, उतना ज़्यादा स्पोर्टी डिज़ाइन इसका नहीं है। अब यहाँ पर अगर आप वेंट्स की बात करें तो देखिए ऊपर दो आपको वेंट्स मिलते हैं यहाँ पर और नीचे आपको एक वेंट यहाँ पर नज़र आएगा और पीछे यहाँ पर आपको ये आउटलेट्स नज़र आ रहे होंगे। ये नीचे वाला जो वेंट है इसकी खासियत ये है कि आप इसे इस तरह से पूरी तरह से निकाल सकते हैं और इसे निकाल करके आप अपनी जेब में रख लें तो जो वेंटिलेशन है वो ज़रा ज़्यादा बड़ा हो जाता है। और अगर आप बहुत ज़्यादा गर्म मौसम में चला रहे हैं तो ये ज़रा हवा अंदर आने देने के लिए और सहायक होता है। और जब आपको इसकी ज़रूरत ना हो और बहुत ज़्यादा वेंटिलेशन नहीं चाहिए तब आप इसे वापस इस तरह से लगा सकते हैं। इसके अलावा ये यहाँ पर भी आपको आ, कुछ वेंटिलेशन नज़र आएगा, तो वेंटिलेशन का यहाँ पर काफ़ी अच्छे से ध्यान रखा गया है। इसके अलावा एक और जो ख़ास चीज़ यहाँ पर है वो ये है कि यहाँ पर आपको ये हाई स्पीड वाइज़र लॉक मिलता है, जिससे कि ज़्यादा तेज़ गति के लिए ये जो वाइज़र है इसे ये जो नॉच है यहाँ पर ये लॉक कर देता है। तो ये भी आपको मदद करता है बहुत ज़्यादा हाई स्पीड पर अगर आप मोटरसाइकिल चला रहे हैं तो ये इस वाइज़र के मूवमेंट को रिस्ट्रिक्ट करता है। इसके अलावा अगर आप अंदर से इसे देखेंगे तो इसकी पैडिंग जो है ये रिमूवेबल है, वॉशेबल है, तो ये डेफिनेटली एक अच्छी चीज़ है। लेकिन जो अंदर लाइनर की क्वालिटी है अपने आप में हालांकि ये काफ़ी अच्छी है, लेकिन अगर आप इसे एक्सॉर से कंपेयर करें तो मेरे ख्याल से एक्सॉर की जो पैडिंग थी वो यहाँ से ज़्यादा बेहतर है। यहाँ पर ये जो स्ट्रैप आप देख रहे हैं ये आपको डबल डी रिंग नहीं मिलता है, हालांकि ये एक क्विक रिलीज स्ट्रैप है, लेकिन यहाँ पर डबल डी रिंग आपको नहीं मिलता है, यानी कि इसे आप एक ट्रैक के ऊपर यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो ये भी एक छोटा डिसएडवांटेज है। ओवरऑल फिट और फिनिश की अगर मैं बात करूँ तो मेरे ख्याल से अगर मैं प्लास्टिक के जो पैनल्स हैं यहाँ पर उसमें फिनिश देखूँ तो ज़रा एजेस पे मुझे जैगेड एजेस नज़र आ रहे हैं और ये जो फिनिश है ये मेरे ख्याल से एक्सॉर में ज़रा बेहतर है। यहाँ पर जो ओवरऑल प्लास्टिक और फिनिश है ये एक्सॉर के मुकाबले ज़रा कम है। एक्सॉर हेलमेट्स में मुझे ये ज़्यादा अच्छी लगी, तो उस लिहाज से ये जो हेलमेट है ये मेरे ख्याल से ज़रा और बेहतर फिनिश किया जा सकता था। यहाँ पर एक जो बहुत अच्छी बात है वो ये है कि यहाँ पर आपको बहुत सारे कलर्स और बहुत सारे graphics मिलते हैं, यानी कि हर एक ग्राफिक में आप कलर्स और मैट या ग्लॉसी वेरिएंट चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आपके पास थर्टी थर्टी फाइव से भी ज़्यादा टोटल वेरिएंट्स हैं, तो आपके पास चॉइस बहुत सारी है। एक बहुत ही बड़ा एडवांटेज जो आपको यहाँ पर मिलता है वो आपको यहाँ नज़र आ रहा होगा। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको ECE और DOT branding तो मिलती ही है, लेकिन Nikko ने इंडिया के लिए यहाँ पर इसे ISI branding भी दिलवाई है, यानी कि आप इस हेलमेट को बिना किसी प्रॉब्लम के इंडियन कंडीशंस में यूज़ कर सकते हैं। और ये उन रेयर लो कॉस्ट हेलमेट्स में से है जो कि आपको 3400, 3500 की रेंज में एक ऐसा हेलमेट देता है जो कि न सिर्फ ECE और DOT certified है, लेकिन यहाँ पर आपको ISI मार्क भी लगा हुआ मिलता है, जिससे कि जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है, जो पुलिस ट्रैफिक पुलिस है, उनके साथ आपको किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं होती है। यहाँ पर आप जैसा देख रहे हैं क्लियर वाइज़र है, लेकिन अगर आप चाहें तो यहाँ पर आपको वाइज़र में भी अलग अलग टिंट्स मिल सकते हैं। इन सब चीज़ों के अलावा अगर कुछ और चीज़ों की बात की जाए तो अंदर यहाँ पर स्पेस है जिससे कि ये ब्लूटूथ हेडसेट रेडी है, तो अगर आप ब्लूटूथ हेडसेट यहाँ पर लगाना चाहते हैं तो वो बड़े आराम से लगा सकते हैं। ये एक रिलेटिवली लाइट वेट हेलमेट है। इसका जो शेप है ये भी जो शॉर्ट राइड्स हैं, सिटी राइड्स हैं, उसके लिए काफ़ी कंड्यूसिव है। इसके अंदर आपको ये एक ब्रेथ डिफ्लेक्टर भी मिलता है। हालांकि जो फिट और फिनिश है ये मुझे बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं लगी, लेकिन ये फीचर यहाँ पर आपके पास डेफिनेटली अवेलेबल है। और इसके अलावा यहाँ पर ये जो मल्टी रैचेट सिस्टम है, यानी कि अलग अलग लेवल्स पे वाइज़र होल्ड करता है अपने आप को, ये भी एक फ़ीचर आपको मिलेगा। इन सब चीज़ों के अलावा जो एक और एडवांटेज है यहाँ पर वो ये है कि अगर आप इसे एक्सॉर से कंपेयर करें तो उसके मुकाबले जो स्पेयर्स हैं उसकी कीमतें ज़रा कम हैं। एक्सॉर में अगर आपको आ, मिसाल के तौर पे वाइज़र 550 का मिलता है तो यहाँ पर आपको लगभग 450 रुपीज़ का वाइज़र मिलेगा। और इन सब चीज़ों के अलावा एक बहुत बड़ी एडवांटेज जो Nikko हेलमेट्स में आपको मिलती है वो ये है कि हालांकि यहाँ पर जो वाइज़र आप देख रहे हैं इस पूरे सेटअप के साथ इस हेलमेट की कीमत है थर्टी फोर हंड्रेड रुपीज़, जो कि एग्जैक्टली Axor Rage Helmet जितनी है। लेकिन अगर आप anti fog pinlock visor चाहते हैं तो जब आप एक्सॉर हेलमेट लेते हैं तो पिन लॉक वाइज़र की ऑप्शन आपको वहाँ नहीं मिलती है। आपको एक एंटी फॉग स्लैप ऑन किस्म का वाइज़र लगाना होता है जिसकी कीमत 600 से साढ़े आठ सौ रुपये होती है। लेकिन यहाँ पर इस वाइज़र को आप रिप्लेस कर लीजिए, एक्सचेंज कर लीजिए और इसके बदले आपको एक pin lock visor with anti fog visor मिल जाएगा फॉर ओनली 500 रुपीज़ एक्स्ट्रा। तो थर्टी नाइन हंड्रेड रुपीज़ में आपको एक proper E C E D O T I S I certified helmet with pin lock visor and anti fog visor मिलता है, जो कि एक बहुत अच्छी डील है। तो ये भी इसका एक बड़ा एडवांटेज है। अब यहाँ पर ये जो वाइज़र है ये भी क्विक रिलीज़ है और ये जो लेवर है इसे इस तरह से प्रेस करके इसे बड़ी आसानी से निकाला जा सकता है। तो ये भी यहाँ पर एक काफ़ी अच्छा फीचर है। और इन सब चीज़ों के अलावा जो इसका ये जॉ है यहाँ पर भी ठीक ठाक स्पेस है, जिससे कि आप अगर यहाँ पर एक गोप्रो या फिर एक्शन कैमरा का माउंट डालना चाहें तो यहाँ पर आपके पास एक डिसेंट फ्लैट सरफेस है, जिससे कि यहाँ पर वो माउंट लगाना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। तो ये भी एक एडवांटेज है। यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया कि कुछ एडवांटेजेस हैं तो कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये बहुत ज़्यादा एरोडायनामिक शेप नहीं है, तो देखने में बहुत ज़्यादा स्पोर्टी नहीं लगता है। इसके अलावा इसका जो फिट है ये बहुत ज़्यादा स्नग नहीं है। अगर आप हाई स्पीड राइडिंग कर रहे हैं तो उसके लिए ये बहुत ज़्यादा सूटेबल नहीं है। ये थोड़ा शेकी हो सकता है अगर आप इसे ज़्यादा स्पीड पर चला रहे हैं तो। एक्सॉर के हेलमेट जो है वो हाई स्पीड के लिए भी रिलेटिवली स्टेबल रहते हैं। उसकी पैडिंग मेरे ख्याल से यहाँ से ज़्यादा अच्छी है, फिट फिनिश ज़्यादा अच्छी है। तो ये हाई स्पीड के लिए उतना अच्छा नहीं है, लेकिन सिटी ड्राइविंग के लिए अगर आप सिटी में ज़्यादा बाइक राइड कर रहे हैं तो यहाँ पर वेंटिलेशन अच्छा है और ओवरऑल कंफर्ट के लिहाज से ज़्यादातर लोगों का ये मानना है कि ये जो हेलमेट है ये आपको एक काफ़ी कंफर्टेबल फिट और काफ़ी अच्छा ventilated फील देता है। इन सब चीज़ों के अलावा यहाँ पर आपके पास सिर्फ दो ही साइजेज़ अवेलेबल हैं, एक्सॉर में तीन साइजेज़ हैं, तो ये भी एक डिसएडवांटेज है। तो ओवरऑल यहाँ पर कुछ प्रोज़ और कुछ कॉन्स हैं, और जो प्रोज़ हैं सबसे बड़े प्रोज़ यहाँ पर वो ये हैं कि कीमत काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। थर्टी फोर हंड्रेड का स्टैंडर्ड है, प्लस फाइव हंड्रेड रुपीज़ देकर के आपको pin lock visor with anti fog visor मिलता है। ये ISI certification के साथ आपको मिलेगा, सिटी के लिए अच्छा है। यहाँ पर आपके पास बहुत सारे कलर ऑप्शंस अवेलेबल हैं। और डाउन साइड इसकी ये है कि इसका फिट फिनिश उतना अच्छा नहीं है, अंदर की पैडिंग उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है जितनी एक्सॉर की है। और अगर आप इसका ओवरऑल हाई स्पीड परफॉर्मेंस देखें तो वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। तो दोस्तों ये है Nikko का 76 Helmet और एक बड़ा ही स्ट्रॉन्ग कंटेंडर बन के उभर के सामने आया है। कुछ लोगों को ये डेफिनेटली बहुत अपील करेगा, जो एडवांटेजेस मैंने आपको बताई उनके कारण। और बहुत सारे कलर्स यहाँ पर अवेलेबल हैं, एक्सॉर से ज़्यादा यहाँ पर कलर्स आपको मिलेंगे। तो अगर आपको इस रेंज में एक एक्सॉर का ऑल्टरनेटिव देखना है तो आप ये Nikko का 76 Helmet डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं। अपने सर की सुरक्षा करिए, एक अच्छा हेलमेट पहनिए, और अगर आप कोई और हेलमेट पहन रहे हैं जिस पर किसी तरह का सर्टिफिकेशन नहीं है तो कम से कम इस तरह का एक E C E D O T certified basic helmet ज़रूर खरीदिए। अगर आपको ये समझना है कि E C E D O T, Snell और I S I मानकों में फ़र्क क्या है, तो आप ऊपर एक वीडियो मैंने पहले बनाया था जहाँ पर मैंने ये सारे डिफरेंसेस बताए थे बहुत ही डिटेल में, तो उस लिंक को आप क्लिक कीजिए और आपको समझ में आएगा कि ये जो सारे मानक हैं इनमें फ़र्क क्या है। मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ Arihant Helmets का, जिन्होंने हमें ये अपॉर्चुनिटी प्रदान करी जहाँ पर हम अलग-अलग सेगमेंट से अलग-अलग हेलमेट्स आपके सामने लेकर के आ पाएँ और आपको बता पाएँ कि कौन से हेलमेट्स अच्छे हैं, कौन से हेलमेट्स बुरे हैं। और अगर आपको हेलमेट्स खरीदने हैं तो आप Arihant Helmets को कांटेक्ट कर सकते हैं, जहां पर आपको बहुत ही वाइड वैरायटी मिलेगी हेलमेट्स की, बहुत ही अच्छे प्राइसेस पर आपको बहुत सारे हेलमेट्स चुनने को मिलेंगे। और नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको फ़ोन नंबर और कॉन्टैक्ट एड्रेस मिल जाएगा, तो आप Arihant Helmets को कांटेक्ट करके हेलमेट्स खरीद सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिए Motoroids को। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जिन्हें कि एक ऑल्टरनेटिव चाहिए एक्सॉर का। और अगली बार तक के लिए मैं आपका दोस्त अमित आपसे विदा लेता हूँ। तब तक के लिए rev hard, rev free and ride safe.